Welcome back to my YouTube channel. आज इस चैनल में आपको sleeve cutting का स्टाइल और तरीका आपको दिखाने लगे हैं, किस तरह से आपके साथ इसको हम sleeve cutting को बहुत ही आसान तरीके से करने जा रहे हैं। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने अपनी bazoo को फोल्ड करना है। आपकी शर्ट का जो कपड़ा जिस तरह से भी आपके पास जो पीस आएगा उसकी आपने लंबाई देखनी है 21 इंच की। ये फुल स्लीव्स की कटिंग है। उसको हमने कपड़े को फोल्ड किया है। फोल्ड करके ऊपर से आपने इसकी चौड़ाई देखनी है। चौड़ाई जो है वो हमें 10 इंच पर चाहिए थी। आप अपने अकॉर्डिंग अपनी चौड़ाई देख लीजिएगा अपने शोल्डर के मुताबिक पैमाइश करके। इसकी कटिंग जो है वो 10 इंच पर हो रही है। ऊपर वाली साइड से जो है वो हमने ऊपर से 3 इंच का मार्जिन लिया है। एक निशान और लाइन आप ड्रा कर लीजिएगा, बहुत ही इसी तरह आपको बहुत आसानी होगी। नीचे से आप अपने bazoo की जो पैमाइश है वो आपने फ्रंट वाली साइड से जितना आपको 7 इंच पर 5 इंच पर जो नॉर्मल साइज़ है वो 5 इंच का लिया जाता है। अब आपने अपने शोल्डर की पैमाइश जो है मुझे 10 इंच पर चाहिए थी, आप अपने अकॉर्डिंग निशान लगा लीजिएगा। नेक्स्ट जो है वो मैंने 3 इंच का मार्जिन दिया था ऊपर से नीचे। अब हम एक तिरछी लाइन ड्रा करेंगे। शोल्डर को हमेशा जो है वो ऊपर से आप टेढ़ा ही कर कर लेके जाएंगे। इस तरह से आप मत बनाइएगा। मत की शक्ल हमने देने के बाद इसको हम ऊपर से जितना हमारा शोल्डर है हम ऊपर से इसकी लंबाई कटिंग के लिए एक निशान ऐड करेंगे। अब जस्ट आप सिंपल इसकी कटिंग करें। फुल स्लीव्स की कटिंग जो है वो इसी तरीके से की जाती है, बहुत ही आसान तरीका है। अब आपको इसके फ्रंट साइड की भी कटिंग करना दिखाएंगे। सिंपल आप इसकी कटिंग करें इसी तरह से। कटिंग के बाद हम इसकी फ्रंट साइड की जो है वो सिंपल कटिंग करेंगे। फ्रंट साइड की कटिंग करने का तरीकाकार ये है कि जब आप इसकी कटिंग करेंगे तो 1 इंच पर आप इसका निशान ऐड करेंगे। 1 इंच का या हाफ इंच का आप इसकी कटिंग करने का आपको ये फ़ायदा होगा कि जब आप अपनी शर्ट को पहनेंगे तो आपकी जो चेस्ट फिटिंग है वो बहुत खूबसूरत नज़र आएगी। वो जो झोल टाइप है वो चीज़ नहीं आएगी। सिंपल आपने दोनों bazoo को फ्रंट वाली साइड के दो bazoo खोलने हैं। बैक पर आपने कटिंग नहीं करनी, ये फ्रंट साइड की कटिंग है फिटिंग के लिए। अब आप इसकी शक्ल easy देख सकते हैं। यहाँ से आप इसको थोड़ा सा यू बनाएं। अब सिंपल आप यहाँ से इसको कट करेंगे। इनको बराबर करने के बाद हम इसको एक ऊपर से छोटा सा कर देंगे। जब आप स्टिच करेंगे तो ये कट आपको बहुत ही आपकी मदद करेगा। शोल्डर के सेंटर में इसको अटैच करके bazoo sleeve करने में बहुत ही आसानी होती है। अब नेक्स्ट जो है वो हम नीचे से अब इसका जो silai का निशान है, पहले हमने कटिंग का निशान ऐड किया था, अब हम silai से पहले भी एक निशान ऐड करेंगे ताकि सीने में हमें बहुत ही आसानी हो। इस तरह से एक लाइन ड्रा करें। अब ये सिंपल स्लीव्स जो bazoo हैं वो आपके अटैच हो चुके हैं। अब आप इसको और स्लीव्स को थोड़ा सा लॉन्ग करना चाहते हैं तो फ्रंट साइड पर आप इसकी पट्टी ऐड कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thanks for watching.